हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं हरे मटर और चावल के आटे से नाश्ता। तो इसके लिए देखिए यहाँ पे हमने लिया है कुछ सब्जियाँ। तो यहाँ पे हमने पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, गाजर, hra matar, हरा मिर्च दो और एक प्याज को बारीक काट लिया है, धना, धनिया पत्ती काट के रखा है। और चलिए सबसे पहले यहाँ पे मटर को हमने छील करके रखा है। तो यहाँ पे छोटा वाला मिक्सी जार हम ले रहे हैं, उसमें डाल रहे हैं छीली हुई मटर और एक टुकड़ा अदरक का, थोड़ा सा धनिया पत्ता और यहाँ पे आधा कप से थोड़ा सा कम हम यहाँ पे चावल का आटा डाल देते हैं और इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके, थोड़ा क्या आधा गिलास के करीब पानी डाल करके एक पतला से इसका घोल हम तैयार कर लेंगे। फिर उसी मिक्सी जार में हम डालते हैं थोड़ा और मटर, हरी मिर्च और फिर इसमें हम चावल का आटा डालते हैं। तो यहाँ पे एक cup chaval और एक कटोरी मीडियम साइज़ की hra matar हम लिए थे। इन सभी को अच्छी तरह से पीस करके हमने इसका एक पतला सा बैटर तैयार कर लिया है। अब इसमें हम डालते हैं नमक स्वाद अनुसार और चाट मसाला। चाट मसाला से जो है इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, बहुत ही चटपटा लगेगा। तो यहाँ पे देखिए बैटर हमारा गाढ़ा है, इसमें थोड़ा सा और पानी डाल करके हम पतला कर लेते हैं। अब चलिए इसके लिए हम बनाते हैं फीलिंग। तो यहाँ पे कढ़ाई को हम चढ़ा देते हैं, उसमें डालते हैं सरसों का तेल, तड़के में डालते हैं जीरा, हरी मिर्च और जब तड़का हमारा जल जाएगा तो हमने जो प्याज काट के रखी है बारीक उसको डाल देते हैं, फिर शिमला मिर्च को डाल देते हैं और कटी हुई गाजर को भी साथ में डाल देते हैं और पत्ता गोभी डाल करके इसको हम एक मिनट तक पहले भूनेंगे। hra matar भी हम साथ में डाल दे रहे हैं। सभी चीज़ों को एक साथ डाल करके पहले हम दो मिनट तक लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे, भून लेंगे ताकि केवल इसको थोड़ा सा इसमें सॉफ्टनेस आ जाए। बहुत ज़्यादा हमें सब्जियों को नहीं गलाना है। यहाँ पे देखिए आधा चम्मच हमने नमक थोड़ा सा डाल दिया, आधा चम्मच से कम। और फिर सब्जियों को हम चला करके पका लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए तीन आलू हमने लिए मीडियम साइज़ के बॉयल किए हुए। आलू को डाल करके मैसर से हम दाब देते हैं। आप चाहें तो हाथों से मैश करके भी डाल सकते हैं। और आलू जो है हमारे गीले नहीं थे, काफ़ी समय पहले ही हमने बॉयल करके रख दिया था। और इन सभी को एक साथ अब हम लो फ्लेम पे ही भूनेंगे। और यहाँ पे देखिए आधा चम्मच काली मिर्च कूटी हुई डाल देते हैं। और बस यहाँ पे हमारी जो स्टफिंग है वो बन करके रेडी है। ऊपर से हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। और चलिए अब हम बनाते हैं। तो सबसे पहले नॉन स्टिक तवे को हमने चढ़ा दिया है गैस पर। थोड़ा सा ऑयल लगाते हैं। ऑयल से ग्रीस करने के बाद अब जो हमारा बैटर है चावल मटर का, उसको हम फैलाते हैं थोड़ी थोड़ी दूर पर। और अगर बैटर ज़्यादा गाढ़ा लगे तो उसमें आप पानी डाल करके पतला भी कर लीजिए। एक कटोरी मटर और एक cup chaval ke aate में हमने तीन कप पानी का इस्तेमाल किया था। अगर बैटर फिर भी गाढ़ा लगे तो थोड़ा सा हमें, थोड़ा सा आप लोग इसमें पानी और डाल लीजिए। बैटर थोड़ा पतला ही होना चाहिए। फिर ऊपर से थोड़ा सा और ऑयल हम लगा देते हैं और यहाँ पे दूसरी साइड इसको हम पलट देते हैं क्योंकि थोड़ा सा मोटा हो गया था। इसकी जो बैटर हमारा था थोड़ा गाढ़ा था, इसमें हम बाद में पानी डाले हैं। और फिर इसके ऊपर से हम डालते हैं टमाटो केचप और इसको चम्मच से हम फैला देते हैं। फिर हमने जो सब्जियों की फीलिंग बनाई है उसको हम डाल देते हैं थोड़ा थोड़ा करके, जैसे हम डोसे के ऊपर डालते हैं। और फिर इसको हम फोल्ड कर देते हैं। तो देखिए ये नाश्ता हमारा बन करके तैयार है। तो आप लोग भी इस नाश्ते को ज़रूर बनाएं। फिर इसको बीच में से काट करके और फिर उलट पलट करके हम सेक लेंगे, क्योंकि ये जो हमारा बैटर था काफ़ी गाढ़ा था। अभी देखिए यहाँ पे दूसरी बार हम बना करके दिखा रहे हैं, हमारा बैटर बिल्कुल पतला हम कर लिए हैं। फिर वैसे ही उसी प्रोसेस में थोड़ा सा ऑयल डालते हैं, फिर बैटर को चारों तरफ फैला देते हैं और ऊपर से हम थोड़ा सा ऑयल और डाल देते हैं। तो इसकी देखिए नीचे से जो हमारी लेयर है वो पक गई है, दूसरी साइड पलटने की ज़रूरत ही नहीं है। फिर इस पर भी हम डालते हैं टमाटो केचप। आप चाहे तो ग्रीन चिल्ली जो भी आपको सॉस डालना हो आप डाल सकते हैं। और टमाटो केचप डालने के बाद फिर ऊपर से वही सब्जियों की फीलिंग हम डाल देते हैं और इसको हम फोल्ड कर देते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता लगता है। तो आप लोग इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को टिफ़िन में दें या सुबह की, सुबह के नाश्ते में तैयार करें।